दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ papad methi dana ki sabzi इन जैन स्टाइल। बहुत इजी और जल्दी बनने वाली रेसिपी है। अगर आपके घर में कोई भी हरी सब्जी ना हो ना, तो आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें, आप एक बार मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक पॉट ले लेते हैं, उसमें हम दो कप पानी रख देंगे। पानी को अच्छे से हमें बॉईल करना है, क्योंकि हम सबसे पहले पहले मेथी दाने को अच्छे से सॉफ्ट करेंगे। मेथी दाने बहुत कड़क होते हैं ना, तो हम पहले ही उसे अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। तो ये दो कप मैंने पानी ले लिया है। अब हम इसे अच्छे एक बॉईल आने देते हैं। हाई फ्लेम पर हम इसमें बॉईल ले आएंगे। बॉईल आ चुका है ना, तो अब वन फोर्थ कप हम इसमें मेथी दाने ऐड करेंगे। ये मैंने वन फोर्थ कप मेथी दाने भी डाल दिए। तीन से चार पर्सन्स के लिए सब्जी इनफ होगी। अब हमें क्या करना है, मेथी दानों को अच्छे से कुक होने के लिए छोड़ देना है। तो पाँच से सात मिनट में मेथी दाने कुक हो जाएंगे। आप इसे ढकना बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी आप इसे ढकिएगा मत, वरना मेथी दाने और कड़वे हो जाएंगे। तो आप इसी, इसे इसी तरह से बॉईल आने दें, अच्छे से कुक होने दें। पाँच से सात मिनट, हद से हद दस मिनट में आपके मेथी दाने कुक हो जाएंगे। तो ये दस मिनट हो गए हैं। मैं अब चेक कर लेती हूँ मेथी दाने हुए हैं या नहीं। तो आप भी इस तरह से एक चम्मच में मेथी दाने को लीजिएगा और ऐसे प्रेस करके देख लीजिएगा मेथी दाने हुए हैं कि नहीं। अगर ये इजीली प्रेस हो रहे हैं, मतलब मेथी दाने अच्छे से कुक हो गए हैं। अब आप मेथी दाने को तीन से चार पानी से धो लीजिएगा ताकि उसका सारा कड़वापन निकल जाए। तब तक हम तड़का बनाने की प्रिपरेशन करते हैं। तो तड़का बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में हम दो बड़े चम्मच घी डाल लेंगे। घी को अच्छे से हम गर्म होने देते हैं। घी गर्म हो जाएगा ना, उसके बाद हम इसमें एक पिंच हींग डालेंगे। हींग बहुत ज़रूरी है, आप ज़रूर डालिएगा। एक चम्मच हम जीरा डाल देंगे। अब हम इसमें एक पिंच हल्दी डालेंगे, बहुत कम हल्दी डालिएगा। एक छोटी चम्मच हम लाल मिर्च डाल देंगे। अब हम इसमें पानी डाल के इसमें बॉईल ले लेंगे। पहले मैंने आधा कप ही पानी डाला है। तो ये देखिए, अब इसमें हम नमक डाल देते हैं। नमक आप स्वाद अनुसार डालें। याद रहे आप नमक ज़्यादा मत डालिएगा, क्योंकि papad में ऑलरेडी नमक रहता है, तो सब्ज़ी आपकी खारी हो सकती है, इसलिए नमक आप कम ही डालें।
अब हमने जो तीन तीन से चार पानी से मेथी दाने धोए थे ना, उसे हम इसमें डाल देते हैं। आप मेथी दाने ज़रूर धोइएगा। अगर आप, आपके यहाँ कोई शुगर पेशेंट हो तो आप वो जो मेथी दाने का पानी है ना, फर्स्ट वाला जो हमने बॉईल करते टाइम लिया था, वो आप शुगर पेशेंट को पिला दीजिएगा, उससे शुगर बहुत लेवल में रहती है। ये सारे मेथी दाने हमने डाल दिए हैं। अब मैं इसमें आधा कप और पानी डाल रही हूँ। तो टोटल मैंने अभी तक एक कप पानी डाला है। आप कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से रख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा पानी या कम पानी जैसा भी आपको डालना हो। अब हम इसमें अच्छे से बॉईल आने के लिए छोड़ देते हैं और गैस की फ्लेम फिर बंद कर देंगे। अब मैं papad को पीसेस में कट कर लूँगी। तो ये देखिए, ये मैंने papad लिया है और इसे मैं तोड़ लेती हूँ। आप चाहें तो बड़े छोटे किसी भी साइज़ में पीस कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। तो दो papad मैं लूँगी। ये दोनों papad को मैंने अच्छे से तोड़ लिया है। और इधर हमारा ये जो बॉयल पानी था ना, मेथी दाने हमने जो बघारे थे, वो भी अच्छे से उबल चुका है, इसमें बॉयल आ गया है। और फिर हम इसमें papad डाल देंगे। आप एकदम गरम गरम में papad बिल्कुल ना डालें, थोड़ा सा ठंडा होने दें हमारा बघार, उसके बाद papad डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। और papad डालने के बाद आप 30 सेकेंड या 40 सेकेंड ही इसे गैस पे रखें, उसके बाद ज़्यादा ना रखें वरना papad आपके बिल्कुल एकदम ख़राब से हो जाएंगे। तो ये देखिए कितनी जल्दी बन बन गई है हमारी papad methi dana ki sabzi, है ना बिल्कुल आसान रेसिपी। अब आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और मेरे, मेरे चैनल पर अपने व्यूज़ बिल्कुल शेयर करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी करें, वीडियो को लाइक करें और फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.